नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम Dr Nagender Yadav है। बारिश के इस मौसम में जो ह्यूमिडिटी जो बढ़ चुकी है वातावरण में, ये क्या है, बर्ड्स की इम्यूनिटी को डाउन करने का एक तरीका है। और आप ये मान के चले कि जब वातावरण में ह्यूमिडिटी ज़्यादा है तो ऑटोमेटिक क्या है, बर्ड्स की इम्यूनिटी डाउन जाती है, तो इस टाइम बर्ड्स जो है सबसे ज़्यादा बीमार हो रहे हैं। स्पेशली मैं कहूँगा जिन लोगों ने अभी कबूतर पाले हुए हैं, आप ये देखिए, ये इस टाइम बीमारी का पीक सीजन्स है। मतलब आप ये मान के चले कि आपके बर्ड्स की यदि आपने ज़रा सी भी सावधानी नहीं रखी तो आपका बर्ड्स लकवे की चपेट में, या जिसको हम हवा में आना कहते हैं, या उसकी जो गर्दन घूम जाती है, या पक्षी अपने आप से जो दाना खाना छोड़ देता है, वो बीमारी इस सीज़न में सबसे ज़्यादा आती है। इम्यूनिटी डाउन होना उसका एक मेन बड़ा रीज़न होता है। सबसे पहले तो बताऊंगा कि इम्यूनिटी को बूस्टअप करने के लिए हम क्या कर सकते हैं, और उसके बाद इसका ट्रीटमेंट बताऊंगा कि यदि आपका बर्ड्स हवा में या लकवे में आ चुका है, आप क्या-क्या उसके लिए उपाय आप कर सकते हैं। देखिए, इम्यूनिटी बूस्टअप करने के लिए क्या कोशिश करनी चाहिए कि इस टाइम में बर्ड्स क्या है, एक तो सीड्स का इंटेक कम कर देते हैं। बर्ड्स जो है इस टाइम 80 टू 90% के करीब जो है ह्यूमिडिटी एनवायरनमेंट नोटिस की है, और ह्यूमिडिटी ज़्यादा होने से क्या है, बर्ड्स का पानी का इंटेक तो बढ़ जाता है, लेकिन खाना जो है बिल्कुल कम कर देते हैं। दिन में 5 बार 6 बार जितना ज़्यादा फ्रेश पानी आप अपने बर्ड्स को यदि देते हो तो ऑटोमेटिक बर्ड्स के जो स्ट्रेस के जो टॉक्सिन्स बर्ड्स की बॉडी में रिलीज होते हैं, वो टॉक्सिन्स जो ऑटोमेटिक जितना ज़्यादा पानी आपका बर्ड्स पिएगा ऑटोमेटिक टॉक्सिन्स रिलीज होते रहेंगे और आपका बर्ड्स टॉक्सिन्स फ्री रहेगा। एक तो प्लेन पानी अपने बर्ड्स को दीजिए। दूसरा, पानी के अंदर आप क्या मिला सकते हो कि ऑटोमेटिक उनकी इम्यूनिटी बूस्टअप हो जाए। कोशिश कीजिए इस टाइम इम्यूनिटी बूस्टर करके जो है सेल पेट करके आता है, ये जो है बर्ड्स का एक इम्यूनिटी बूस्टर आप कर, कर सकते हो। आप पीने के पानी में 1 लीटर पानी में 10-10 ड्रॉप आप डाल करके आप ये पर डे सिर्फ दिन में एक बार अपने बर्ड्स को देना है। ये ऑटोमेटिक इंटरनल जो है बर्ड्स की इम्यूनिटी को बूस्टअप करता है और आपके बर्ड्स को ये जो वेदर में जो चेंजेस आए, सीजनल में जो चेंजेस आए, उनसे बूस्टअप करने में, फाइट करने में, लड़ाई करने में उनकी काफ़ी मदद करता है। आप पानी में ही ऐड कर दीजिए। अब बात आती है कि यदि इन ये सब करने से पहले ही यदि आपका बर्ड्स हवा या लकवे की चपेट में आ चुका है, अब आपने क्या करना है। सपोज कीजिए बर्ड्स ने खाना पीना छोड़ दिया है, बर्ड्स की गर्दन जो है हवा में लहराने लगी है, बर्ड्स फीड का इंटेक नहीं कर पा रहा है। ऐसा जो जो बर्ड्स है उसको सेपरेट करके एक अलग वार्ड बना दीजिए। इस तरह के सभी बर्ड्स को अलग कर दीजिए। इन बर्ड्स की जो है केयर टेकिंग की सबसे ज़्यादा ज़रूरत होती है। यदि आप शुरुआत में ही आप इनको सप्लीमेंट्स वगैरह या इनके खाने पीने पे ध्यान दोगे तो बर्ड्स जो है बहुत जल्दी रिकवर करता है। आप बर्ड्स को इमीडिएट सेपरेट करके हाथ से खाना खिलाना शुरू कर दीजिए। उसमें क्या है, आप काले चने ले सकते हैं पानी में भिगो करके, मूंग को पानी में भिगो करके साबुत मूंग को रखिए और गेहूं को पानी में भिगो कर रखिए। ये तीन सॉफ्ट टाइट जो है आप रात भर भिगोइए और सुबह रखिए। जो भी बर्ड्स खाना नहीं खा पा रहा है, जो भीगा हुआ दाना है, आप बर्ड्स का मुंह खोल करके थोड़ा थोड़ा दिन में तीन बार आप अपने बर्ड्स को जरूर खिलाइए, ताकि बर्ड्स की जो न्यूट्रिशन वैल्यू है इस मिक्स सीड से ऑटोमेटिक उसको प्रॉपर न्यूट्रिशन मिलता रहे। क्योंकि बर्ड्स को दवाई के साथ साथ यदि प्रॉपर न्यूट्रिशन नहीं मिलेगा, बर्ड्स आपका बीमारी से फाइट नहीं कर पाएगा। खाना यही आपने खिलाना और हाथ से खिलाना है, और इसमें ड्यूरेशन एक बार होने के बाद डेढ़ से दो महीने का समय लगता है कि बर्ड्स अपने आप चोंच से जो उसका बैलेंस नहीं बन पाता, खाना नहीं खा पाता है। और दवाइयाँ आप शुरू करेंगे, दवाई का नाम मैं बताऊंगा, लेकिन तब तक आपने इसका खाने का ध्यान रखना है। दिन में तीन बार आपने इसको हाथ से खाना खिलाना। अब बात आती है कि मेडिकेशंस, एक होता है मेडिकेशंस आपने पीने के पानी में दे दिया, बर्ड्स ने वो दवाई का पानी पी लिया। पीने के पानी में क्या है, आप बी कॉम्प्लेक्स वगैरह दे सकते हैं, थोड़ा लीवर टॉनिक आप दे सकते हैं, क्योंकि बर्ड्स के लीवर को भी मजबूत करना है ताकि उसको अंदर से भूख लगे। विटामिन्स का कॉम्बिनेशन हमने उसको देता है, उसमें B vitamin B one, B six, B twelve और विटामिन ई देना है। इन सब का कॉम्बिनेशन के जो प्रिपरेशन है मार्केट में इजीली अवेलेबल है। आप एक लीटर पानी में दो एम एल आप डेली आप बर्ड्स को दीजिए। लीवर टॉनिक के पाँच पाँच ड्रॉप आप इंडिविजुअली एक बर्ड्स को दे सकते हैं। यदि आपने लीवर टॉनिक कोई भी अपने बर्ड्स को पीने के पानी में देना, दो से तीन एम एल एक लीटर पानी के हिसाब से पानी में ही मिक्स करके दे दीजिए। ऐसे में क्या होता है, बर्ड्स का ब्रेन का कंट्रोल नहीं रह सकता है, तो उसमें क्या कर सकते हैं, बर्ड्स को एक टैबलेट पर डे न्यूरोबियन के डायरेक्ट बर्ड्स के मुंह के अंदर हम इसको खिला सकते हैं, ताकि बर्ड्स जो है इंटरनली धीरे धीरे उसका अपनी बॉडी के ऊपर संतुलन बना रहे। अब बर्ड्स का जब सिर जो हिल, हवा में ही जो हिल रहा है वो एक जगह कंट्रोल हो जाएगा, तो बर्ड्स जो है खाने का अटेम्प्ट करना शुरू करेगा। धीरे धीरे बर्ड्स जो है खाने को उठाने की कोशिश करेगा और एक टाइम ऐसा आएगा कि स्टार्टिंग में जो रिकवरी होगी स्लो होगी, लेकिन धीरे धीरे बर्ड्स अपने आप से खाना खाना शुरू कर देगा। ऐसे में बर्ड्स का वेट लॉस भी काफ़ी हो जाता है, क्योंकि बर्ड्स अपने आप से खाना नहीं खा पाता, टोटली हम पर डिपेंड होता है, तो वेट लॉस होना आम बात है। और लेकिन ये जो रिकवरी होती है, जब बर्ड्स अपने आप से खाना फुल डाइट लेना शुरू कर देते हैं, तो वेट की रिकवरी बाद में ईजिली हो जाती है। पीने के पानी में खाने का ध्यान रखना है, लिक्विड फॉर्म में मेडिकेशन देना है और टैबलेट देना है। इसमें एक चीज़ और आप कर सकते हो, यदि आपके आसपास कोई वेटनरी डॉक्टर की फैसिलिटी अवेलेबल है तो आप इसमें जो है बर्ड्स को टोनोफॉस्फोन का इंजेक्शन 0.1 एम एल इंट्रामस्कुलर भी आप लगवा सकते हो, और इंजेक्टेबल फॉर्म में आप बर्ड्स को न्यूरोबियन का इंजेक्शन भी आप लगवा सकते हो। ये क्या है, सारी चीज़ें आपने एक साथ नहीं करनी है, स्टेप बाय स्टेप जो है आप डॉक्टर के संपर्क में नहीं है। डॉक्टर जिस तरह से रूटीन आपको फॉलोअप करता है, पहले अपने लिक्विड प्रिपरेशंस मेडिकेशन करना है, फिर अपने टैबलेट फॉर्म में स्टार्ट करना है, और उसके बाद में जब बर्ड्स की थोड़ा सा इम्यूनिटी बूस्टअप हो जाए, उसके बाद आप बर्ड्स उस इंजेक्शन को झेलने की ताकत ला सकता है, तो आप अपने बर्ड्स में ये दोनों इंजेक्शन जो है ऑल्टरनेटिव एक दिन छोड़ करके एक दिन आप लगवा सकते हैं। इंजेक्शन की तीन डोज से ज़्यादा कभी भी मत लगवाइएगा, तीन डोज के बाद आप उसको छोड़ दीजिएगा, क्योंकि तीन डोज ही सफिशिएंट होती है।
ये सब करने के बाद देखें कि बर्ड्स को रिकवरी में टाइम जरूर लगता है, लेकिन धीरे धीरे समय के हिसाब से आपका बर्ड्स रिकवर कर जाता है। इसलिए अपने बर्ड्स का इस मौसम में विशेष ध्यान दीजिए, खाने पीने का और बर्ड्स की इम्यूनिटी बढ़ाने का। आज मैंने इस वीडियो के माध्यम से आपको बताया है बर्ड्स यदि आपका हवा में या लकवे में आ जाता है कैसे आप उसका इलाज कर सकते हैं। उम्मीद करता हूं कि आपको मेरा वीडियो पसंद आया होगा। यदि आपको मेरा वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।